हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। अ, मैंने अभी Article 370 का पोस्टर देखा, फिर मैंने देखा कि किस तरीके का इसका ट्रेलर है। इससे पहले हम टीजर की भी बात कर चुके हैं। अ, देखो, इसमें बहुत सी बातें ऐसी हैं जो शायद आपको पता होंगी या आपको नहीं पता होंगी, डिपेंडिंग ऑन आपका पॉलिटिकल जो नॉलेज है वो कितना ज़्यादा है। अब मैं Article 370 की बात करूँ तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो ये मानते हैं कि शायद जो कश्मीर है वो एक इंडिपेंडेंट स्टेट था जिसने ये डिसाइड करना था कि वो पाकिस्तान के साथ जाएगा कि इंडिया के साथ जाएगा। फिर इंडिया के साथ एक स्पेशल अरेंजमेंट के अंदर वो 370 आर्टिकल के अंदर आया और उसके बाद वो फंसा ही रह गया बेचारा, क्योंकि कभी ना कभी तो ये डिसीजन लेना था कि वो किस कंट्री के साथ इवेंचुअली जुड़ जाएगा, तो वो इंडिया के साथ जुड़ गया। और इसके अलावा इसके और भी कई वर्जन्स हैं। और 370 क्यों हटना ज़रूरी है, क्यों इंडिया के जो लोग हैं जिनको एक समानता के रूप से देखा जाता है, तो जे, जो कश्मीर के लोग हैं उनको ये समानता इसलिए नहीं मिल पाती क्योंकि वहाँ पर एक जो रकस क्रिएट हुआ हुआ है वो तभी हटेगा जब वहाँ पर डेवलपमेंट होगी, जब वहाँ पर इंस्टीट्यूट्स आएंगे जहाँ पर बच्चे फिर पढ़ पाएंगे, कॉरपोरेट्स आएंगे जहाँ पर लोग काम कर पाएंगे। ये सारों चीज़ों के लिए ताकि एक ओपन एनवायरनमेंट बने कॉरपोरेट्स के लिए भी, इंस्टीट्यूट्स के लिए भी, एजुकेशन बढ़े, ये समानता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। एक कंट्री और उसका मतलब यही है कि एक ही तरीके का लॉ चलेगा सबके लिए, तो उसी तरीके का रिफ्लेक्शन आपको इस ट्रेलर के अंदर भी देखने को मिलता है। काफ़ी इंटरेस्टिंग सा मुझे ये ट्रेलर लगा, इसके अंदर इंटेंसिटी बहुत अच्छी लगी। दो चार सीन के अंदर ही Yami Gautam जो है वो अपने डायलॉग डिलीवरी से, अपने एंगर से इशू को लेके अपनी तरफ ड्रॉ कर देती है। और इस मूवी के अंदर आपको बहुत हद तक अमित शाह और नरेंद्र मोदी साहब भी अपना एक पर्सपेक्टिव देते हुए नज़र आएंगे कि ऐसा क्यों ज़रूरी है। यहाँ पर बात सिर्फ इंडिया के पास जो कश्मीर है उसकी बात नहीं हो रही है, बल्कि जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसकी भी बात एक साथ चल रही है। और क्योंकि इलेक्शन आने वाले हैं तो ये मुद्दा भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। कहीं ना कहीं मोदी साहब ने ये भी इंडिकेट किया कि उनके उनने ये जो 370 हटाया है, इनडायरेक्टली उन्होंने ये भी बोला कि 370 सीट्स मिलेंगी हमें। तो कहीं ना कहीं एक रिफ्लेक्शन है कि 370 एक, एक जैसे कहते हैं ना पॉलिटिकल कैंपेन की तरह भी चलने वाला है। इसका जो टाइमिंग है बिल्कुल मैच करता है एक इलेक्शन के दौर के हिसाब से। मैं बहुत खुश हूँ कि इतना सुंदर जो पार्ट ऑफ इंडिया था वो एकदम सिक्लूडेड हुआ हुआ था, वो एक इंटेग्रल पार्ट बन गया है। जो लॉ सिस्टम में क्रॉस है इंडिया के अंदर वो ही वहाँ पर है। अब उसकी डेवलपमेंट को रोकने से कोई नहीं रोक सकता। बहुत सारे कॉर्पोरेट्स ने वहाँ लैंड में इन्वेस्ट किया है, तो जल्दी ही वहाँ पर डेवलपमेंट और देखने की शुरू हो जाएगी। और इससे होगा क्या कि जब वहाँ के जो बच्चे हैं जब वो प्रोग्रेस करना शुरू कर देंगे तो वहाँ के जो लोग हैं उनको भी समझ में आएगा कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। हालांकि बहुत से लोग तो उसकी फेवर के अंदर ही हैं, बहुत खुश हैं, इंडियन फ्लैग को अनफर्ल करते हुए बहुत ज़्यादा मज़ा आता है देखते हुए, वो हवा में लहराते हुए। तो ये सारी जो देशभक्ति की जो भावना है प्लस जो पॉलिटिकल रीजंस थे जिसकी वजह से ये हट रहा था या नहीं हट पा रहा था और इवेंचुअली फिर किन सर्कमस्टांसेस में हटा, एक अच्छा टेक होगा। एजुकेशन भी मिलेगी इससे और एंटरटेनमेंट भी होगा, इंटेंसिटी खूब ज़्यादा होगी। तो जिस तरीके से बनाई गई है इसकी प्रोडक्शन क्वालिटी भी मुझे कश्मीर फाइल्स जैसी मूवी से काफ़ी ज़्यादा बेटर लगी और एक्टिंग के मामले के अंदर मुझे यहाँ पर बेटर एक्टर्स देखने को मिले और Yami Gautam तो फॉर श्योर काफ़ी ज़्यादा अलग अलग तरीके की वैरायटी लाने में सक्षम है, जो यहाँ पर दिखा भी है। ठीक है, आपको कैसा लगा ये ट्रेलर कमेंट करके ज़रूर बताना। Bye bye.